Bihar देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ प्रियांक सौरभ। लॉकडाउन 3.0 की शुरुआत हो गई है देश भर में। जो ऑरेंज और ग्रीन जोन है वहां पर तमाम दुकानें भी खुल गई हैं, शराब की दुकानें भी खुल गई हैं। शराब की दुकानों पर भीड़ भाड़ देखी जा रही है। ऐसे में Bihar में भी शराब की दुकानें खोलने को लेकर बातें शुरू हो गई है। हम के नेता हैं, प्रवक्ता हैं दानिश रिजवान, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा पार्टी के प्रवक्ता हैं। उन्होंने नीतीश कुमार से यह अपील की है कि Bihar में शराब की दुकानें खोल दी जाए, शराबबंदी को खत्म कर दी जाए। वो क्या कुछ कहते हैं, आप सुनिए।
मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी से मैं आग्रह करता हूं कि सूबे में अविलंब शराबबंदी जैसा काला कानून खत्म करें और शराब की बिक्री उपलब्ध करवाएं, क्योंकि शराब की वजह से Bihar के राजस्व को हानि हो रही है। हर तरफ शराब की होम डिलीवरी हो रही है, शराब तो बिक ही रही है, तो फिर शराबबंदी कानून का ढकोसला क्यों? ऐसी स्थिति में राज्य की अर्थव्यवस्था को ध्यान में रखते हुए मैं माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी से आग्रह करता हूं कि आप फिर से Bihar में सुचारू ढंग से शराब की बिक्री सुनिश्चित करवाइए, जिससे राजस्व भी आप सूबे में आएगा, सूबे की अर्थव्यवस्था भी मजबूत होगी और आम आवाम जहरीली शराब पीने से बचेगी। इसलिए मैं पुनः मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी से आग्रह करता हूं कि शराबबंदी जैसा काला कानून को खत्म करिए और सूबे में शराब की बिक्री सुनिश्चित करवाइए।
दानिश रिजवान ने सीधे तौर पे कहा है कि इससे राजस्व का नुकसान हो रहा है, जबकि Bihar में चोरी छिपे शराब तो बिक ही रहा है, तो फिर क्यों ना इस कानून को खत्म कर दिया जाए और Bihar में शराब जो है वह फिर से बिकने लगे। तो दानिश रिजवान ने राजस्व का हवाला देते हुए एक बड़ी मांग कर दी है नीतीश कुमार से कि Bihar में शराब फिर से बिकनी शुरू हो जाए, क्योंकि देश भर में आप देखेंगे तो लॉकडाउन 3.0 की शुरुआत होने के साथ साथ ही कई दुकानों में शराब मिलने लगी है, शराब की दुकानें खोल दी गई हैं। आप बढ़ रहे Headlines Bihar के साथ। अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द सब्सक्राइब कर ले। धन्यवाद।